तो क्या nitish kumar एनडीए से नाराज हो गए हैं और जल्दी ही एनडीए का साथ छोड़ करके महागठबंधन के साथ जाएंगे और सरकार बनाएंगे? दरअसल पिछले कुछ दिनों से जो चीजें घट रही हैं उस चीज से साफ-साफ अंदेशा यही लग रहा है कि nitish kumar जो है वो एनडीए से नाराज हैं और नीति आयोग की बैठक में ना जाना भी इस ओर संकेत करता है। उसके अलावे कांग्रेस के एक बड़े कद्दावर विधायक हैं जो इस बात का दावा कर चुके हैं कि nitish kumar जो है नाराज चल रहे हैं एनडीए से और जल्दी ही महागठबंधन में आने वाले हैं। अब पूरी खबर क्या है और nitish kumar के पलटी मारने की वजह क्या-क्या हो सकती है, इन सब चीजों पर हम बात करेंगे, आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। याद कीजिए, nitish kumar को लेकर के कुछ दिनों पहले खबरें आ रही थी कि nitish kumar बिहार का विशेष राज्य का दर्जा जो है चाहते ही हैं। उसके बाद केंद्र सरकार जो है उनके ड्रीम प्रोजेक्ट पर ना कह देती है और ये ना साफ-साफ आकर के सदन में कहती है। मतलब ये कि भारतीय जनता पार्टी के अगर कोई नेता आकर के ऐसे बोल देते कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया जाएगा तो शायद nitish kumar इस बात को बर्दाश्त कर लेते और शायद ये मुद्दा नहीं बनता। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के एक नेता महोदय हैं, सदन में खड़ा होकर के इस बात का दावा कर देते हैं कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिया जा सकता है। और उसके बाद से खबरें चलने लगती है कि nitish kumar इन सब चीजों से बहुत खराब चल रहे हैं, बहुत रुष्ट हो गए हैं। और उसके बाद बिहार को बजट में दिया जाता है छब्बीस हजार करोड़ का पैकेज रोड बनाने के लिए, ग्यारह हजार पांच सौ करोड़ का पैकेज बाढ़ से निपटने के लिए और कुल मिलाकर के पचास हजार करोड़ से ऊपर का पैकेज बिहार को दिया जाता है। और उसके बाद nitish kumar आकर के सिर्फ इतना कहते हैं कि इस बजट में बिहार के लिए बहुत कुछ दिया गया है। उसके बाद भी खबरें चल रही थी कि क्या nitish kumar नाराज चल रहे हैं एनडीए से और क्या वो पाला बदल सकते हैं, और इसी चीज को लेकर के खबरें चल ही रही थी। तब तक इसी बीच बैठक होती है नीति आयोग की, जिसमें अलग-अलग राज्यों के मुख्यमंत्रियों को उस बैठक में शामिल होना था। और हमने देखा कि कैसे इंडिया गठबंधन के तमाम मुख्यमंत्री जो हैं इस बैठक का बहिष्कार करते हैं, सिर्फ एक ममता बनर्जी ही पहुंचती है। और उसके बाद उस ना पहुंचने वाली सूची में एक और नाम शामिल होता है, वो नाम होता है nitish kumar का। और उसके बाद ये खबरें सुर्खियां बटोरने लगती है कि nitish kumar एनडीए से नाराज चल रहे हैं और इसी कारण से वो नीति आयोग की बैठक में नहीं पहुंचे। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के एक पूर्व मंत्री जो है nitish kumar पर यह आरोप लगाते हैं, उनकी पार्टी पर आरोप लगाते हैं। हमने कल ही खबर के माध्यम से आपको बताया था कि जनता दल यूनाइटेड के साथ भारतीय जनता पार्टी के आ जाने से बदनामी हो रही है भारतीय जनता पार्टी की, और इन तमाम चीजों से यह स्पष्ट हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। याद कीजिए, पिछले दिनों जो है खबरें आ रही थी कि nitish kumar के करीबी अधिकारी हंसराज पर आईएएस अधिकारी हैं जो, उन पर ईडी की छापा पड़ती है और उसके बाद ये बताया जाता है कि कई आईएएस अधिकारियों का नाम जो है इस सूची में शामिल है जो nitish kumar के बेहद करीबी हैं। उसके बाद खबरें ये चलती है कि ये छापा इसलिए पड़ा था ताकि nitish kumar के ऊपर केंद्र सरकार दबाव बना करके रख सके और nitish kumar को यह आभास हो जाए कि वो अगर पाला बदलने जाते हैं तो हो सकता है कि इस बार छापा nitish kumar के ऊपर भी पड़ जाए। अभी तक nitish kumar की छवि जो है बिहार में बिल्कुल बेदाग है, उन पर भ्रष्टाचार के आरोप नहीं लगे हैं, लेकिन हो सकता है कि nitish kumar अगर पाला बदलने की सोचेंगे तो इस बार उन पर ईडी का छापा पड़ेगा और इसी दबाव को बनाने के लिए जो है ईडी का छापा उनके नजदीकी आईएएस ऑफिसर के घर पर मारा जाता है। उसके बाद अब बात करते हैं कांग्रेस के उस विधायक की जो इस बात का दावा कर रहे हैं कि nitish kumar पलटी मारेंगे। दरअसल बक्सर से संजय तिवारी नाम के कांग्रेस के विधायक है, वो उन्होंने ये दावा कर दिया है कि nitish kumar को बिहार का विशेष राज्य का दर्जा न मिलना जो है बहुत बुरा लगा है और इस कारण से वो एनडीए से नाराज हैं और इसी कारण से वो नीति आयोग की बैठक में नहीं गए। उसके अलावा उन तमाम चीजों का जिक्र संजय तिवारी ने किया है कि किन किन चीजों से nitish kumar नाराज हो सकते हैं और हमने भी आपको बता दिया है कि किन किन चीजों से ये लग रहा है कि nitish kumar और एनडीए के बीच में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। हो सकता है कि इन सब कारणों के को लेकर के आधार बना करके nitish kumar जो हैं वो पलटी मार जाए। nitish kumar जब भी पलटी मारते हैं तो दो मुद्दों पर मारते हैं, पहला होता है सांप्रदायिकता और दूसरा होता है जंगल राज। सांप्रदायिकता का अर्थ है कि ये जब भी एनडीए से अलग होना पड़ता है, महागठबंधन में शामिल होना होता है, तो nitish kumar ये आरोप लगा देते हैं कि भारतीय जनता पार्टी सांप्रदायिक है और हम सांप्रदायिकता बर्दाश्त नहीं कर सकते, इसलिए हम महागठबंधन के साथ जा रहे हैं। और जब भी nitish kumar महागठबंधन से पाला बदलते हैं और एनडीए में जाते हैं तो आरोप लगाते हैं कि जंगल राज वाला है, वो लोग वो लोग के आते ही कानून व्यवस्था का हालत खराब होने लगता है, अपना मनमानी करने लगता है सब, और इस कारण से हम पलटी मार रहे हैं। अब देखना यह दिलचस्प होगा कि nitish kumar अगर इस बार पलटी मारते हैं तो वो क्या आधार बनाते हैं, उनका आधार सांप्रदायिकता ही होता है या फिर कुछ और होता है। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके अपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।